अलो फ्रेंड्स आज का वीडियो जो है हमारा बहुत ही जादा खास होने वाला है यूगि आज की वीडियो जो है यह बेस्ट है पैडी की और पे पैडी की और यानि कि हमारे पैरों की साफसफाई पैरों की ग्रूमिंग से रिलेड़ वीडियो है सो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा सो इस वीडियो में मैंने कुछ एक टिप्स बताए हैं कि कैसे समर सीजन में हम अपने पैरों को बहुत ही ज़ता सुन्दर और अच्छे से क्लीन करके रख सकते हैं तो इसके लिए कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने बताए हैं जिने अपने घर में बड़ी असानी से फॉलो कर सकते हैं कि सभी मटेरियल बड़ी आराम से आपको घर में मिल जाएगा फ़स्ट और फॉल हमने क्या करना है थोड़ा सा पाणी पाणी को हलका गरम करके उसको भरके अपने पैरों की अच्छे से सफाई कर लेनी है उसके बाद जो हमनें घर में लेनी है आप पाणी को हम ले सकते हैं सूजी के साथ जो second ingredient हम यूज़ करने वाले हैं वो है basin सूजी और basin का हमने एक अलग से ball में डाल के इनका अच्छे से mixer त्यार कर लेना है सूजी और basin को हम अपने हातों की सफाई पैरों की सफाई अपने face के लिए यूज़ कर सकते हैं सूजी और basin के इलावा जो third चीज़ हम यूज़ करने वाले हैं वो है नीबू यानि की लैमल लैमन में विटामिन C जो है वो पैरों को अच्छे से डीप लीन्स करने का काम करता है इन तीनों चीज़ों को यानि की सूजी को बेसन को और third ingredient जो है हमारा लैमन तीनों को हमने अच्छे से एक बाल में डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है अच्छे से इसको मिला लेना है और जो चौती चीज़ हम बीच में डालने वाले हैं वो है गुलाब जल यानि की रोज वाटर रोज वाटर को हम अपने फेस की सफाई के साथ, हातों की सफाई के साथ, अपने पैरों की सफाई के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं गुलाब जल अगर आपको मिल जाता है तो बहुत ही ज़ादा अच्छी चीज़ है, डाबर गुलाबरी इसके इलाब अगर यह आपके पास नहीं है तो अप घर में ही अपने गुलाब के फूलों को उबाल कर पानी में अच्छी से उबाल कर उसका गुलाब जल तयार कर सकते हैं पहले अपने पैरों को टावल से अच्छी तरह से साफ कर लें उसके बाद दस से पंद्रा मिनिट के प्रोसीजर के बाद आपको दुबारा से पानी ले के इस पार जौलकर सैकन ताइम जो आप पानी लोगे वो हल्का ठंडा होना चाहिये तो उससे अपने पैरों को अब साफ करके दुबारा से टावल से पोच के अपने पैरों को इस समर में भी बहुत ही अच्छे से अपनी पैर की ग्रूमिंग कर सकते हो पैरों की साफ सफाइ कर सकते हो